जय श्री कृष्ण मित्रों, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम राशिफल की चर्चा करेंगे। राशिफल में हम मेष राशि के अक्टूबर और नवंबर महीने के राशिफल की चर्चा करेंगे और राशिफल में स्वास्थ्य की, धन की, व्यापार कारोबार, नौकरी की, आपके प्रेम संबंधों की और आपके वैवाहिक संबंधों की बात करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप मेष राशि वालों के अक्टूबर और नवंबर महीने के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। और कौन-कौन से अक्षर मेष राशि में आते हैं वो आप वीडियो में देख सकते हैं और अपनी राशि जान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मित्रों। पहले दो महीने के ग्रहों के गोचर की स्थिति जान लेते हैं। तो सूर्य 17 अक्टूबर तक कन्या राशि में रहेंगे, फिर 16 नवंबर तक तुला राशि में रहेंगे और फिर वृश्चिक राशि में रहेंगे। मंगल 22 अक्टूबर तक कन्या राशि में रहेंगे, फिर तुला राशि में रहेंगे। बुध 2 अक्टूबर से बकरी होकर कन्या राशि में रहेंगे, बकरी अवस्था में रहेंगे, 2 नवंबर तक रहेंगे, फिर 2 नवंबर से मार्गी होकर 21 नवंबर तक तुला राशि में रहेंगे और फिर वृश्चिक राशि में रहेंगे। गुरु 20 नवंबर तक मकर राशि में और फिर कुंभ राशि में गोचर में रहेंगे। और शुक्र 2 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक वृश्चिक राशि में, फिर 30 अक्टूबर से धनु राशि में गोचर में रहेंगे और शनि मकर राशि में पूरे दोनों महीने रहेंगे और राहु वृषभ राशि में रहेंगे और केतु वृश्चिक राशि में रहेंगे और चंद्रमा सभी राशियों में गोचर करेंगे और मिले जुले फल प्रदान करते रहेंगे। तो चलिए पहले मित्रों बात कर लेते हैं अक्टूबर के महीने की। तो व्यापार कारोबार और करियर की आपकी बात करें तो कामकाज और करियर की दृष्टि से महीना अच्छा जाने वाला है, क्योंकि आपके दसम भाव में आपके दस में शनि है और गुरुदेव का गोचर भी वहीं पर है। तो ये आपके व्यापार के लिए अच्छा है और जो अपना रोजगार करते हैं या नौकरी पेशा हैं तो सबके लिए, मेष राशि वालों के लिए ये समय अच्छा है व्यापार कारोबार और नौकरी के लिए। आपकी मेहनत और आपका अनुभव दोनों मिलकर आपके लिए सफलता लाएंगे और आप अपने कार्य को आगे बढ़ा पाएंगे। व्यापार कारोबार क्षेत्र में आपके प्रदर्शन में सुधार होगा, लाभ के अवसर बनेंगे और आपकी प्रशंसा भी होगी। और नौकरी में यदि आप पदोन्नति वगैरह चाहते हैं तो इस समय आपको वो मिल सकती है, इस समय योग बनते हैं। व्यापारियों के लिए महीना अच्छा रहने वाला है। व्यापार को विस्तार देने में आप सफल हो सकते हैं, क्योंकि आपके भाग्य भाव के स्वामी भी दसम दसम भाव में रहेंगे गुरुदेव, तो इस महीने आपके लिए अच्छा है। और अगर आप सरकार के सहयोग से भी कोई सरकारी ठेका वगैरह लेते हैं तो अक्टूबर का महीना इसके लिए भी आपके लिए अच्छा है। अब बस थोड़ा सा आपको संभल कर चलना होगा, थोड़ा जांच परख कर चीज़ों को आगे बढ़ाना होगा। कोई भी काम करें तो उसको जांच परख कर पक्का करके करें, और लेन देन अगर कोई भी करते हैं तो उससे कागजी कार्रवाई के बिना ना करें, लापरवाही ना बरतें, वरना फिर इसमें दिक्कत हो सकती है। और धन के मामले में बात करें तो थोड़ा अप एंड डाउन वाला रह सकता है। महीने की शुरुआत सामान्य दिख रही है। व्यापार कारोबार में तो मन लगेगा ही, क्योंकि आपका अच्छा कारोबार रहेगा, आय के साधन खुलेंगे, पर हो सकता है कि आपको आशा के अनुरूप लाभ ना मिल पाए, जिससे आप थोड़ा तनाव में आएँ। और बाकी अगर सरकारी क्षेत्र से संबंधित कार्य कोई कर रहे हैं तो उनके लिए अच्छा योग है और व्यापार कारोबार में भी लाभ हो सकता है, लेकिन आपको खर्चों पर नियंत्रण करना होगा। बेवजह के खर्चे नहीं होने चाहिए, क्योंकि गुरुदेव बारहवें भाव के स्वामी भी हैं, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। फिजूल खर्ची ना हो, इससे बचना है। कहीं ऐसी जगह पैसा ना लगाएं जहां से आपको नुकसान हो, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। स्वास्थ्य की दृष्टि से अक्टूबर का महीना, अगर स्वास्थ्य की बात करें तो कुछ छोटी मोटी परेशानियां रह सकती हैं। सूर्य और मंगल दोनों की एक दोनों छठे भाव में रहेंगे, तो कन्या राशि में सत्रह अक्टूबर तक सूर्य रहेंगे और बाईस अक्टूबर तक मंगल रहेंगे। कन्या राशि में छठा भाव है आपका, तो आपको स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। बुखार, सिरदर्द और रक्त से संबंधित विकार हो सकते हैं, इनका ध्यान रखें। और अगर ब्लड प्रेशर वगैरह पहले से कोई आपको है तो उसमें सावधान रहें, अपनी दवाइयाँ समय पर लें और अगर कोई दिक्कत होती है तो डॉक्टर से परामर्श अवश्य लें, योग व्यायाम आदि करें और बिना बात के कोई तनाव ना लें, ज़्यादा तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें। और सत्रह अक्टूबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर लेंगे, तुला राशि में चले जाएंगे, तो फिर उस स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा समय ठीक हो जाएगा। प्रेम संबंधों की बात करें तो उनके लिए महीना थोड़ा सा अप एंड डाउन वाला होगा, क्योंकि आपके पंचमेश सूर्य आपके छठे भाव में होंगे और जहां मंगल पहले से ही होंगे, बाईस अक्टूबर तक रहेंगे भी, तो सूर्य मंगल दोनों की युति हो जाने से आपके स्वभाव में अहम और क्रोध आ सकता है। आप साथी की कोई बात सुनने को तैयार नहीं होंगे और आप उस पर हावी हो सकते हैं, इसलिए आपके प्रेम संबंधों में दूरियां बन सकती हैं, विवाद हो सकता है, वाद विवाद बढ़ सकता है। इसलिए ये ध्यान रखें कि प्रेम संबंधों के लिए उतना अच्छा नहीं है, तो आपको सोच समझकर बर्ताव करना है अपने प्रेमी प्रेमिका के साथ और अपने रिश्ते को बनाकर रखना है। जितना संभव हो सके गलतफहमियों से बचें, किसी की कही सुनी बातों पर ध्यान ना दें और अपने साथी पर विश्वास करें। कोई भी बात मन में आए तो आप दोनों आपस में हल करें, किसी तीसरे व्यक्ति को बीच में ना लाएं। और सत्रह अक्टूबर तक इस बात को लेकर ज़्यादा ध्यान रखना है। उसके बाद सूर्य राशि परिवर्तन करके तुला राशि में चले जाएंगे तो आप में अहम की कमी आएगी और रिश्ते आपके दोबारा से अच्छे हो सकते हैं।
अब बात करें शादीशुदा लोगों की, तो अक्टूबर का महीना विवाहित लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है, रिश्ता मजबूत रहेगा। शुक्र दो तारीख को अष्टम भाव वृश्चिक राशि में रहेंगे तो आपके ससुराल पक्ष से संबंध अच्छे रहेंगे, ससुराल पक्ष के लोगों के साथ तालमेल बना रहेगा और महीने के आखिर में जीवन साथी के साथ आप किसी यात्रा का प्लान भी कर सकते हैं। और पारिवारिक जीवन के हिसाब से देखें तो ये महीना आपके लिए अच्छा रहने वाला है, लेकिन दूसरे भाव में आपके राहु का गोचर होगा और अष्टम भाव में आपके केतु का गोचर होगा, दृष्टि आपस में रहेगी तो संबंध अच्छे रहेंगे, परिवार सदस्यों के साथ अच्छा समय भी बिताएंगे। बृहस्पति और शनि की दृष्टि आपके चौथे भाव पर रहेगी, इससे आपके सामाजिक और धार्मिक कार्यों में भी आपके पारिवारिक सदस्यों का साथ हो सकता है। घर परिवार में आपकी मान सम्मान भी आपको मिलेगा और रिश्तेदारों मित्रों के बीच में भी मान सम्मान मिलेगा। आपके साथ घर परिवार में तालमेल भी अच्छा रहेगा। लेकिन फिर भी ये ध्यान रखना है कि दूसरे भाव में राहु हैं और अष्टम भाव में केतु हैं, आपस में दृष्टि है तो गलत फहमियाँ हो सकती हैं, परिवार के साथ वाद विवाद हो सकता है किसी बात को लेकर, तो इस बात को ध्यान रखना है कि कोई भी ऐसी बातें ना हो। बाकी कुल मिलाकर देखा जाए तो परिवार के लिए सही रहेगा। भाई बहनों के साथ यदि आप व्यापार कर, व्यापार करते हैं तो उनके कार्यों से, उनके साथ में होने से आपको लाभ भी होगा और धन की प्राप्ति भी हो सकती है, पिता से सहयोग भी मिल सकता है। सत्रह अक्टूबर तक संतान को स्वास्थ्य से जुड़ी कुछ समस्याएं जरूर हो सकती हैं जब सूर्य आपके पंचमेश छठे भाव में होंगे, तो ये ध्यान रखना है। कोई छोटी मोटी दिक्कतें हो सकती हैं, उसके बाद ठीक है। नवंबर महीने की बात करें तो महीना आपके लिए शुभ संकेत लेकर आ रहा है। आपको अपने परिवार वालों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, लेकिन राहु और केतु वहीं पर रहेंगे तो इस बात का अवश्य ध्यान रखना होगा कि घर में खुशियां रहेंगी, माहौल अच्छा रहेगा, लेकिन फिर भी आपको वाणी पर संयम अवश्य रखना होगा। कोई ऐसी बात नहीं बोलनी होगी जिससे घर परिवार में कोई दिक्कत हो। और अगर नौकरी की तलाश में है तो इस महीने नौकरी आपको मिल सकती है। बीस नवंबर तक ज़्यादा अच्छा समय है नौकरी के लिए और व्यापार के लिए। बीस नवंबर को गुरुदेव मकर राशि से निकल के कुंभ राशि में जाएंगे, लेकिन वो समय भी आपके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि वो आय भाव में चले जाएंगे, भाग्य भाव के स्वामी। तो ये पूरा ही महीना अच्छा है नौकरी के लिए भी, व्यापार कारोबार के लिए भी। और नवंबर का महीना भी अच्छा रहेगा, आपको मान सम्मान मिलेगा, सहयोगियों का साथ मिलेगा, आपके बॉस आपसे खुश रहेंगे अगर प्राइवेट नौकरी में है। और व्यापार कारोबार में आपके साथ करने वाले जो आपके यहाँ स्टाफ है वो भी आपका साथ निभाएगा और आपके व्यापार कारोबार में उन्नति के अवसर आएंगे और उन्नति के अवसर आएंगे और आपको आय के साधन भी बढ़ेंगे। और नौकरी कर रहे लोगों को अपने काम में संतुष्टि मिलेगी और ऑफिस में उनके काम की प्रशंसा भी होगी। छात्रों को थोड़ा कड़ी मेहनत करने की आवश्यक आवश्यकता होगी, उसके बाद ही परिणाम अच्छे मिलेंगे। हालांकि बीस नवंबर के बाद जब गुरुदेव आपके आय भाव में होंगे तो पंचम भाव पर दृष्टि होगी, तो उस समय अगर आप कोई कंपटीशन एग्जाम वगैरह में बैठ रहे हैं तो सफलता मिलने के ज़्यादा चांस होंगे।
प्रेम संबंधों के लिए महीना अच्छा रहने वाला है। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो आप इस महीने उनको अपने दिल की बात कह सकते हैं, अगर उन्हें पता नहीं और आप प्रेम करते हैं। और बाकी अगर आपका प्रेम संबंध पहले से है तो वो अच्छा रहेगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सोलह नवंबर तक आपके पंचमेश तुला राशि में रहेंगे, आपके सप्तम भाव में रहेंगे, लेकिन 16 नवंबर के बाद वो अष्टम भाव में जाएंगे। उस समय पर आपको याद ध्यान रखना होगा कि साथी के साथ वाद विवाद हो सकता है, कोई गलतफहमियां बढ़ सकती हैं, इस बात का आपको ध्यान रखकर चलना होगा। और जीवन साथी के लिए भी आपका अहम का ध्यान रखना होगा। और शादीशुदा जीवन की बात करें तो 16 नवंबर तक तुला राशि में रहेंगे पंचमेश आपके सूर्यदेव, तो उस समय पर आपके साथी में थोड़ी अहम की भावना आ सकती है। उसके बाद वो अष्टम भाव में जाएंगे। तो शादीशुदा लोगों के लिए इस महीने मिले जुले परिणाम रहेंगे। और जो अविवाहित लोग हैं और रिश्ता चाहते हैं तो उनके लिए इस महीने कोई ना कोई रिश्ता आ सकता है। और आपके मानसिक रूप से आप मजबूत महसूस करेंगे इस महीने और नए नए विचार आपके मन में आ सकते हैं, लेकिन नई ऊर्जा भी देखने को मिलेगी। लेकिन 16 नवंबर के बाद जब आपके पंचमे अष्टम भाव में सूर्यदेव होंगे तो उस समय पर थोड़ा सा आपको प्रेम संबंधों में आपको ध्यान रखना होगा। और आपके जो शुक्र हैं, जो सप्तमेश हैं, वो धनु राशि में रहेंगे तो भाग्य का साथ मिलता रहेगा। कुल मिला के प्रेम संबंध, जीवन साथी के संबंध, व्यापार कारोबार में मेष राशि का मिला जुला परिणाम रहेगा, लेकिन अच्छा परिणाम ज़्यादा रहेगा। उपाय की बात करें तो प्रतिदिन आप सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से जल दें। मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर बूंदी का प्रसाद चढ़ाकर बांट दें। सूर्य नमस्कार कर सकते हैं, फिट भी रहेंगे और सूर्य भगवान की कृपा भी मिलती रहेगी। और मंगलवार को जब आप मंदिर में जाएं, बूंदी का प्रसाद चढ़ाएं, तो वहीं पर हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी के हनुमान जी को कभी-कभी चोला भी चढ़ा सकते हैं, तो उससे भी आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। अपने मस्तक पर प्रतिदिन केसर का तिलक लगाएं, अपने पिताजी की सेवा करें और उनके चरण स्पर्श करें। तो मित्रों, बहुत सारे उपाय मैंने आपको बता दिए, इसमें से जो भी उपाय आप कर सकते हैं करें, आपको लाभ मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपसे मेष राशि वालों का अक्टूबर और नवंबर महीने के राशिफल की कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।